बच्चों अभी हमने previous session में ये देखा था कि tense को कैसे हम grid की help से जो add करते हैं इसी तरीके से हम once को कैसे grid के help से जो add करते हैं ये इस session में हम देखेंगे यहां आप देखे 55 plus 3 is equal to 58 बच्चों means कितने हमें once add करने हैं 3 once add करने हैं कितने once add करने हैं 3 ones add करने हैं, तो बच्चों हम यहां देखते हैं, जैसे यहां पर आपका इस grid में 55 कहा है, यहां है, इसमें हम आप downwards नहीं जाएंगे बच्चों, इसमें forward चलेंगे, forward चलने के लिए तो हम क्या करेंगे, forward में सामने की तरफ, तो 55 से 3 ones, 1, 2, 3, means कहां आप आ गए, 58 पर, it means 78 से आपको 7 ones add करने हैं, तो 78 से बच्चों हम 7 points जो है, हम forward चलेंगे, तो 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, तो means आपका जो यहां answer हुआ, वो 85, इसी तरीके से बच्चों add using 10 into 10 grids, आपको 71 to 6, means 6 ones आपको forward जाना है, 34 to 8, आपको 8 forwards जाना है, 8 ones, 89 to 9, आपको 9 ones forward जाना है, तो आपको इस तरीके से यह 4 questions आपको करने हैं, करके आप इसे copy पर मुझे send कर जीए, goodbye students.